नमस्कार! इंगलिस की Online क्लास में आपका स्वगत है। आज मुझे इंगलिस का जो ग्रामर का टॉपिक है Fragile Verb यह अपके बार हमारा जो कॉर्स हैं इंगलीस का स्केंदर इसको इंक्लूड किया गया है और इसके अंदर यह होता है कि एक अपनी वर्ब उसके साथ प्री पोजिशन या एड़ वर्ब यह जूडा हुआ होता है और फिर उसका अर्थ है वह हमको अलग ही मिलता है वह होती है ह को पॉजिशनल पार्टीकल से फॉलो होती है फ्राजल व evaluate है यहां पर दिया गया है उतको बेव हैं जिनका प्रीयोग अक्यलन गार्थ प्रीपयोजिशन यहां एड़ वर्प के साथ लोकर के साथ होता है यां पुर्दी टो इसको प्रॉजिशन यहां एड़ करसे क्या गया हैं फस्ट है वर्ब फॉलॉवड बाई प्री फॉल्ट रि नेगी एक तो प्री फॉलॉवर करती है जैसे और अर्टम फॉलॉवरं करती है जैसे अलग लग हिस्सों का अलग लग अर्थ निकलता है यनिकी मुखे रूप से इसके जो वर्प्स हैं फ्राजल वर्प्स के अलगलग हिस्सों का अलगलग हमको अर्थ मिलता है लेकिन उन्हें एक साथ जोडने पर नया अर्थ निकलता है इसे लुक मिनिंग है इसका अर्थ होता है देखना पर जोडने के बाद उसका अर्थ देखबाल करना हो जाता है यहां पर कुछ इंपोर्टेंड एडवयर्ब्स देखे हैं यदि कि अपने तो फ्राजल वर्पस दे गई है इसके अंधर इंकथ़ और चलिप्रि पोजिट्स और एक एडवब उसको समझते हैं, देखिए, यहाँ पर अपनी फर्स्ट एडवर्ब है, ब्रिक डाउन, फर्स्ट एडवर्ब है अपनी ब्रेक डाउन, ठीक है न, इसका अर्थ होता है, अच्छानक असफल होना, अच्छानक असफल होना, इंगलिस के लिए इसके वर्ड है कॉलेप्स, और सेंटेंस में यूज हुआ है, when I was, when I was going to my office, my car broke down, ठीक है न, यहाँ पर अपनी जो एडवर्ब है, उसका यूज हुआ है, यहाँ पर ब्रोक डाउन का, नेक्स्ट है, ब्रेक फॉर्थ, ब्रेक फॉर्थ का मतलब बता फट जाना, यहाँ फिर फट पड़ना, और इंगलिस के लिए इसका वर्ब है, ब्रस्ट आउट, सेंटेंस यूज हुआ है, इसका शी ब्रॉक फॉर्थ इंटू टियर्स, हमको यह जो अपनी जो फ्राजल व आना शी समझ में, ब्रेक इंटू, नेक्स्ट है हमारी वर्ब, ब्रेक इंटू, इसका मतलब होता है, बल पुरुवक परवेश करना, यानि कि एंट्र बाइ- प्फॉर्स, जहां पर एंट्री होती है, वो फॉर्स हैं, यानि कि बल के द्वारा हो, यानि जबरधस्ती एंट भी हो वो तर ब्रेक इंटू अपनी फ्राजल वापस यहां पर सेंटेंस में यूज हुआ है यहां पर दिया है ब्रेक इंटू एंटर बाई फोर्स दा रोबरस ब्रोक इंटू आर हाउस वेन वी वर स्लिपिंग तो यहाँ पर break into जो हमारी जो फ्राइदर वाब इसका यूज हुआ है next है break off break off का मतलब होता है अच्छानक बादशित रोकना stop talking suddenly यहीं कि अच्छानक से बादशित को रोकना when I enter the room, they broke off यहीं कि जब मैं room के अंदर enter हुआ यह परोकाप उन्होंने अपनी बादशित रोक दी तो यह है अपना एडवब break off next है break out break out का मतलब होता है अच्छानक प्रारंब होना यह छिड़ना अच्छानक आरंब होना break out होता है begin suddenly used of war यह यूद का अच्छानक स्टाट होना fire अगनी का अच्छानक लग जाना यह epidemic महा मारी यह फिर कोई violence हिंसा का अच्छानक से ब्रारंब हो जाना यह सब है break out अपनी जो है राजलवब उसका use हो रहा है यह example दिया है war broke out between India and Pakistan यह नहीं की बारद और पाकिस्तान का जो यूद है वो चिड़ गया नेक्स अपनी अड़वब है breakthrough breakthrough का मतलब होता है के बीच का रास्ता निकालना यह यह make away throw के बीच का रास्ता निकालना इसका example दिया है the soldiers broke through the fence the soldier broke through the fence next है break up break up का मतलब होता है तित्र बित्र होना इसके लिए disperse example दिया है when the police camp the writers broke up यह होता है break up यह यह दित्र बित्र हो जाना बिखर जाना वास है and last हमारी break वाले जवाब है break bit break bit का मतलब होता है के साथ सम्बंद स्मापत करना she is to be friendly with example दिया है Ram has broken with her friend गीता ठीक है ना Ram ने गीता के साथ में मित्रता का समन्द था वो समापत किया अब अगला अपना जो यह जो fragile verb है वो है carry जैसे इसका मतलब होता है ले जाना लेकिन इसके साथ में preposition या कोई add-up जूड़ेगा तो इसका अर्थ बिन हो जाएगा अलग हो जाएगा first happening fragile verb carry about अर्थ होता है एक इस्तान से दूसरे इस्तान पर जाते समय कोई चीज साथ रखना ठीक है ना to return a thing while you go from place to place एक्जमपल दिया है this man carries about सारीज और सौलवा suits for sale ठीक है याँ पर एक्जमपल दिया है इसने carry about के बाद में अगली अर्वब है carry away carry away का मतलब तर ले जाना और इंगलिस के लिए इसका वर्ड जो सिमिलर वर्ड है वो है bear off एक्जमपल दिया है इसने his son carried away all the money his son carried away all the money and next है carry off carry off का मतलब है मार देना kill इंगलिस का वर्ड जो के लिए kill और एक्जमपल है many peoples were carried off at the time of partition many peoples were carried off at the partition मार देना carried off का मतलब next अपना है फ्राजल लवब carry on carry on का मतलब है जारी रखना continue example दिया है it was raining but he carried on his lecture it was raining but he carried on his lecture carry out carry out का मतलब है क्रियान वित करना execute करना we have to carry out our plan now example था we have to carry out our plan now and last हमारा जो carry का फ्राजल वर्ब है carry throw accomplish इसका मतलब होता है पूरा करना carry throw का मतलब है पूरा करना और इंग्लिस के लिए वर्ड है इसके accomplish और example दिया है इसने sentence के अंदर he was very anxious to carry through his work as soon as possible यहाँ पर carry throw का यूज हुआ है तो इस पकार से यह थे हमारे break और carry की fragile verb अगली हमारी fragile verb है come वाली come यह fragile verb है हमारी come तो इस से इसके साथ में preposition और adverb जुड़ते हैं तो अलग ही आर्थ मिलता है इनको समझते हैं जैसे come about come about का मतलब है हुना और इंग्लिस के लिए what happened example दिया है इनोंने how did it come about that he fell from the terrace ठीक है नों तो come about का मतलब होना होता है happen come across come across का है मतलब सायोग से मिलना meet by chance सायोग से मिलना I came across an old friend when I was buying vegetables next come buy come buy का मतलब है प्राप्त करना equise how did you come buy this costly mobile how did you come you come by this costly mobile next है come down come down का means है एक PD से दूसरी PD में गुजरना passed from one generation to another examples है well system has come down to us from the days of Mughals well system has come down to us from the days of Mughals next है come down upon come down upon का मेंस है जोर से डाटना और इंगलिज के लिए वर्ड है रिप्यूक डाटना जम्पल दिया है मिस्टर राजे सर्ड केम डाउन अपॉन इस सन्वेकोज ब्रॉक कोस्टली फ्लॉवर वीज फ्लॉवर वेज इसके बाद में कम इन कम इन का मतलब पहुंचना इसके लिए वर्ड है राइज राइव या फाइंड प्लेस जम्पल दिया है एक कैम इन लास्ट नाइट एक कैम इन लास्ट नाइट फिर next हमारी एड़ वर्ड है कम इन फोर कम इन फोर का मतलब है पाना कम इन फोर का मतलब है पाना receive भी कहते उसको he came in for a surprise gift he came in for a surprise gift next है keम 운 का मीन से प्रगती भी प्रोगर्स करना the poor boy was coming on nicely come off कम आफ का मतरब घटित होना इसको भी happen कहते हैं example दिया है when does holy come off when does holy come off फिर है come out come out का means से प्रकट होना और English के लिए word है appear example दिया है balance come out for 90 balance comes out for 90 next है come out with come out with का मतलब है अच्छानक कहना to present to present unexpectedly to present unexpectedly ठीक है ना अब देखिए इसका क्या हुआ है example के अंदर वाक्य प्रयोग जो है वो रागव come out with some problems related to the project यहाँ पर come out यह जो हमारा फाजलोब है next है come over come over का means है दिमाग में आना फिल वन्स माइंड फिल वन्स माइंड example दिया है इनने it suddenly came over the her came over her that she had lost her purse it suddenly came over her that she had lost her purse come round come round हमारी फाजल वाब है इसका mean से राय बदलना change one's opinion अपने विचारों को बदलना example है I had to come round my views about my neighbors come to होश में आना return to consciousness she will take two hours to come to after the operation जांपल है इसका वाके प्रयोग next step come through सफलता पाना get success अर वाके प्रयोग है इसका he could not come through his business come through यह जो है हमारी fragile वाब है come through next है come up come up का means है जमीन में से उगना to shoot up above the ground example there the seed never come up at all the seed never came up at all next है हमारी fragile वाब come up with come up with come up with जांपकडना overtake करना Ram was beginning the race but in the end Rohan came up with him यह जांपकडना overtake करना and last हमारी fragile वाब है come upon come upon का means है साइयोग से मिलना find by chance और example दिया है इन्होंने I came upon my lost ring under the table I came upon my lost ring under the table तो इस प्रकार से आज हमने break, carry और come इनकी जो यह fragile वाब है इनको समझ लिया है अगले वीडियो के अंतर इससे आगे कि जो इने fragile वाब है उसको समझेंगी आज के लिए इत्र है